Hello दोस्तों, my husband lunch box recipe episode 42 में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। यूँ तो दाल चावल रोटी सब्जी घर में तो बहुत कॉमन होता है बनना, लंच बॉक्स में इसको देना भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल रहता होगा, लेकिन अगर दाल को सब्जी को चेंज कर करके बनाया जाए टेस्ट के साथ तो फिर टिफ़िन भी ज़्यादा बोरिंग नहीं लगता है। तो मैं भी बस यही करती हूँ कि दाल को ना बस चेंज कर करके मैं अपने हस्बैंड के लंच बॉक्स में देती हूँ और यकीन मानिए उनको पसंद भी आ जाती है। तो आज इसी सीरीज़ में मैं बना रही हूँ पंचमेल दाल, जो कि बहुत टेस्टी बनेगी, बहुत ही यूनिक तरीके से बताऊंगी आपको, जो कि हेल्दी भी होगी, जिसमें पंचमेल दाल जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने धुली उड़द, धुली मूंग और अरहर की दाल ले ली है, साथ में थोड़ी सी मसूर की दाल ले ली है। यहाँ पे क्वांटिटी सबकी इक्वल रहेगी। फिर इसको अच्छे से धो के 10 से 15 मिनट के लिए भीगने के लिए मैं साइड रख रही हूँ। तो यहाँ पर चॉपर में प्याज, टमाटर और यहाँ पे ये लहसुन की कलियाँ मैंने ली हैं। आप लहसुन अदरक की जगह अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं, या फिर उसको सेपरेटली मिर्च के साथ ना मोटा पेस्टल में अच्छे से कूट के भी ले सकते हैं। ये चॉइस आपके ऊपर डिपेंड करती है। अब देखिए सबको मैंने अच्छे से कर दिया है चॉप, बिल्कुल फाइन चॉप करना है इनको। इसको साइड रखेंगे। अब दाल देखिए भीग के 10 से 15 मिनट हो चुका है, तो इसको एक प्रेशर कुकर में मैं डाल दे रही हूँ। फिर इसमें जो मैंने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन चॉप करा था वो मैं डाल दूंगी सारा का सारा। अब इसमें मैंने डाला है दाल का 3 गुना पानी, क्योंकि दाल जब पकती है ना तो उसका 3 गुना पानी होना ज़रूरी है। अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी स्प्राउट मूंग्स ली हैं, आप इसकी जगह चने की दाल यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे मसाले जो भी आप खाना प्रेफर करते हैं वो आप डाल दें, हल्दी, धनिया, लाल मिर्ची पाउडर, नमक। और यहाँ पे कुकिंग ऑयल मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है, आप यहाँ पे देसी घी या फिर कुकिंग ऑयल जो भी है दोनों भी ले सकते हैं। अब बस ढक्कन लगा के सीटी लगानी है इस दाल में, सिर्फ 3, एक लगेगी हाई पे, 2 लगेगी स्लो पे। अब साथ में मैं बना रही हूँ सूखी सब्जी, तो आज बनेगी aloo shimla mirch की अचारी वाली सब्जी, बहुत टेस्टी लगती है। तो कढ़ाई को गर्म करा, तेल डाला, इसमें 2 बड़े चम्मच जीरा डाल दिया, इसमें हींग डाल दी और इसमें डाला 1 चम्मच जितना हल्दी पाउडर, धीमी आंच करके। और अब इसमें मैंने लंबे कट करे हुए आलू डाल दिए हैं 2। आलू को अच्छे से मिक्स करा मसाले में, फिर नमक डाल के भी इसको अच्छे से मैंने लिया है चला। अब सबसे पहले तो aloo shimla mirch अचारी मसाले में बनाने के लिए क्या करना होगा, आलू को पहले अच्छे से कुक करना होगा। बाकी चीज़ें तो मैं बाद में ऐड करूंगी। तो सबसे पहले आलू हो गए हैं अच्छे से कुक सिर्फ 3 मिनट में। फिर मैंने एक मीडियम साइज का टमाटर लिया था, जिसको इस तरीके से चंक्स में कट कर दिया है। इसको आलू के साथ ही अच्छी तरीके से मैं चलाती रहूंगी। फिर मैंने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाला है और 2 छोटे चम्मच डाला है इसमें अचारी मसाला। पंच फोरन मसाले को लेके आप उसको दरदरा कूट लीजिए या मिक्सी में अच्छे से चर्न कर लीजिए, आपका अचारी मसाला बनके तैयार हो जाएगा। और इसको मिलाने के बाद अब ऐड करेंगे इसमें शिमला मिर्च और ये प्याज। प्याज मैंने बारीक चॉप ना करके इसके शैलेट जैसे निकाल लिए हैं।
और इसको अच्छी तरीके से सब्जी में कर लिया है मिक्स। यहाँ पे नमक आप अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कर लें। बस ढक के इसे 3 मिनट के लिए रखूंगी। दाल में भी बढ़िया से परफेक्ट 3 सीटीज आ चुकी हैं। इसे ठंडा होने के लिए रखती हूँ, तब तक सब्जी को चेक करती हूँ। 3 मिनट में देखिए शिमला मिर्च अच्छी सी सॉफ्ट हो गई है, प्याज भी अच्छे से पक गया है और आलू देखिए बिल्कुल सॉफ्ट से हो गए हैं। तो बस सबसे पहले आलू को ही पकाना है, जिसमें आपको 5 मिनट लगेंगे। हरा धनिया डालिए और गरम मसाला डाल के इस सब्जी को कीजिए कंप्लीट। ये बहुत टेस्टी अचारी aloo shimla mirch की सब्जी है। एक बार आप अपने लंच बॉक्स में इसको जरूर शामिल करें। प्रेशर कुकर का देखिए हो गया है अच्छे से प्रेशर रिलीज। दाल अच्छे से पक चुकी है, ज़्यादा भी नहीं मैंने इसे गया है, थोड़ी सी खड़ी खड़ी ही मैंने रखी है इस दाल को। तो अब दाल में क्या है, तड़का देने की बारी है। तो एक तड़का पैन मैंने गरम करा है, इसमें डाला 1 बड़ा चम्मच जितना कुकिंग ऑयल, और मैं ज़्यादातर तड़का देसी घी का पसंद करती हूँ, तो आप यहाँ पे ऑप्शनल रख सकते हैं। 2 चम्मच मैंने देसी घी लिया है, आप कम्प्लीटली इसे कुकिंग ऑयल में बना सकते हैं। अब यहाँ पे एक लाल मिर्च मैंने तोड़ के डाली है, मैंने यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च को काट के डाल दिया है। फिर इसमें डाला क्रश करा हुआ धनिया के दाने, काली मिर्च के दाने, अजवाइन डाल दी, जीरा डाल दिया और उसके बाद डाला थोड़ा सा हींग। करी पत्ता हो तो आप प्लीज़ वो भी डाल सकते हैं। अब इससे लगाएंगे हम तड़का, लेकिन तड़के से पहले 1 छोटा चम्मच डाला मैंने ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे तो तड़के का फ्लेवर ही बहुत ही ज़्यादा निराला आता है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसे गरम मसाला और हरा धनिया डाल के मैंने मिक्स किया। कम्प्लीटली dal tadka पंचमेल वाली बनके तैयार हो चुकी है। I hope आपको ये दाल बहुत ही ज़्यादा यूनिक और पसंद आई होगी। तो दाल बन गई है, सब्जी बन गई है, रोटियां मैंने सेक ली हैं और राइस मैंने सुबह ही बना के रख लिए थे। तो अब यहाँ पे दाल को कर लेती हूँ मैं सर्व। अगर आपको लगता है कि दाल ठंडी होने के बाद सेट हो जाएगी, आप इसमें नींबू का जूस डाल के देंगे तो दाल सेट नहीं होगी। अब यहाँ पे सब्जी भी मैंने सर्व कर दी है, साथ में मैंने ले लिए है राइस। तो राइस यहाँ पे नॉर्मल जो भी बनते हैं घर में वो मैंने दे दिए हैं, आपके यहाँ जो बनते हैं आप वो दीजिए। यहाँ पे चपातियाँ मैंने अच्छे से कर दी हैं पैक, जिनको मैंने घी लगा के दिया है। आप पराठे भी दे सकते हैं। और ये लंच बॉक्स मेरे हस्बैंड का आज बनके तैयार हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को भी आज का एपिसोड पसंद आया होगा। तो आप लोग लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और कोई भी सजेशंस वगैरह हो तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए हर हर महादेव, बाय बाय।